स्टार्ट अप का मतलब ये तो नहीं है कि हर किसी के पांस बिलियन डॉलर का काम हो रहा है और दो हजार लोग काम करें जरूर रहेंगे पांच लोगों को भी अगर मैं रोजगार देता हूँ तो मेरा स्टार्ट अप मेरे देश को आगे बढ़ा रहा है एक साइकोलोजिकल चेंज लाना है कि यूथ के दिमाग में जॉब सीकर की मांसिक्ता से उसको बहार लाना है वो जॉब क्रियेटर बने और एक मार उसके दिमाग में आ गया अगर मुझे दो लोगों के जिन्दगी के बद समालना है वो कर लेगा हमारे देश मैं एजुकेशन इंफर सेक्टर पर बल दिया जाता है टीचर की अपाण्मेंट पर बल दिया जाता है वो काम हो भी रहा है लेकिन समय की मांग है quality education की गरीब से गरीब दूर सुदुर जंगलों में रहने वाला बत्ती हो पहाडों में रहने वाला मैं ऐसे कैसे चीजों कर खोज के निकालू कि उसी quality का education जो अमीर घराने के बच्चों के मिलता है उस technology के द्वारा गरीब से गरीब तक मैं कैसे पहुँचा हूँ और देश तब बढ़ लेगा कि हम समाज के आखरी इंसान को इस सुविधावत से लाभानीत करके उसकी जिन्दी बदलने का आउसर दे हमें उसको फीड करने ज़रोत नहीं पड़ेगी अगर उसको quality education मिलता है तो वहां भी आज एस स्पार्क वाले बच्चे होंगे जो ऊठके खड़े हो जाएंगे और दुनिया बदल देगे हैं हेल्ट सेक्टर आज हेल्ट सेक्टर ज्यादा तर डॉक्टरों पर dependent कम हैं टेक्नोलोजी पर dependent है डॉक्टर भी खुट टेक्नोलोजी पर dependent है अ कि मशिन ताय करता है कि तुम्हें क्या तकलीब है फिर डॉक्टर कहता है ठीक है मैं किताब देख करें ले लो इसका मतलब हेल्ट सेक्टर में टेक्नोलोजी इनोवेशन की संभावनाएं बढ़ती चली जा रही है लेकिन भारत जैसे देश में यह एफॉर्डेवल कैसे हो यह हमारे सामने चुनौती सस्ते में सस्ता व्यवस्था का कैसे बने इस पर हम सोचे नए पन से सोचे और इसलिए स्टार्ट अप कहने के बाद कुछ लोगों की सोच होती है तो बड़ा हाइफाई होगा लेप्टॉप के बाहर दुनिया कुछ नहीं होगी मोबाइल से जुड़े होंगे ऐसा नहीं है यह लोग हैं जिन्नोंने कोई कमाल के यहां हर प्रकार के लोग है स्टार्ट अप बिया इसके लिए मुझे अलग सोच करने जरोत नहीं है जिस देश के पास 800,000,000,000,000,000,000 बियोंगे नौजवान हो जिस देश के नौजवानों के पास टैलेंट हो हाथ में हुनर हो अप्रम पार सपने हो और पुनिये पूरी दुनिया में अवकास ही अवकास हो क्या नहीं हो सकता है आज मैं आई टी प्रोफेशनल से कहना चाहूंगा विश्वक एक किसी भी दुनिया के देश के नेताओं से मैं मिलता हूँ दुनिया का कोई भी डेलीगेशन आता है उनकी जो बातों होती उसमें एक चिंता हरे को सता रही है और वो है साइबर सेकुरिटी हर कोई परिशान है कि आप भारत साइबर सेकुरिटी प्रोवाइडर के रुपे अथोरिटी बन सकता है एक बार हिंदुस्तान का ब्रांट का साइबर सेकुरिटी का सॉपकार मिल गया अब दुनिया की कोई ताकत उसको हिला नहीं सकते हैं कि मानुजात के लिए चुनोती आवशक हैं क्योंकि सर्फरे लोग तो हैं जो तबाही करने पर तुले हुए कि लेकिन हम मानुदा को बचा भी तो सकते हैं हमारे पास इस प्रकार के लोग है और ये भी सही है भारत के पास मिलियन और मिलियन प्रॉब्लेम है क्योंकर नहीं सकता है लेकिन at the same time मुझे इस बात का भरोसा भी है कि billions of billion mind भी है अगर million problem है तो billion mind भी तो हमारे देश्ट में है हर start-up के फिशे कोईन कोई समस्या के समाधान का इरादा रहना चाहिए है और जब किसी start-up के पास समस्या के समाधान का इरादा होगा तो उसकी संतोष का लेवल भी कई कुछ और होगा जी जब किसी की जिन्दगी में बढ़लाव लाता है तो उसको एक satisfaction मिलता है और इसलिए मैं वो कुछ करके दिखाऊं जिसमें मैं job creator बनूँ मैं वो कुछ करके दिखाऊं कि जिसके खारण किसी की जिन्दगी में मैं काम आऊं मैं वो कच करके दिखाऊं कि मेरे देश को एक कदम आगे ले जाने में मेरा भी कोई योगदार को येतना भी अगर सपना लेकर के हम च कर सब्पेया